बता दें, कांग्रेस के अध्यक्ष पद के लिए चुनाव की अधिसूचना जारी होने में कुछ ही दिन शेष रह जाने के बीच गांधी परिवार के प्रति निष्ठा रखने वाले और कांग्रेस प्रदेश इकाइयों ने पार्टी की बागडोर संभालने के लिए rahul_gandhi पर दबाव बनाने की कोशिश तेज कर दी है। उल्लेखनीय है कि राहुल कथित तौर पर यह संकेत देते रहे हैं कि वह अखिल भारतीय कांग्रेस कमेटी एआईसीसी का प्रमुख नहीं बनने के अपने रुख में बदलाव नहीं करना चाहते। राजस्थान और छत्तीसगढ़ में कांग्रेस की इकाइयों ने राहुल को पार्टी का अध्यक्ष बनाने के लिए प्रस्ताव पारित किए हैं। सिर्फ इन्हीं दोनों राज्यों में कांग्रेस अपने बूते सरकार में है। वहीं पार्टी के अन्य प्रदेश इकाइयों के भी इस तरह के प्रस्ताव पारित करने की संभावना है। राजस्थान में अशोक गहलोत और छत्तीसगढ़ में भूपेश बघेल की सरकार है। उन दोनों ने राहुल से बार-बार पार्टी की बागडोर संभालने का अनुरोध किया है। गहलोत और बघेल क्रमशः सचिन पायलट और टी एस सिंहदेव से अपने अपने पद के प्रति आंतरिक रूप से दबाव का सामना कर रहे हैं। पायलट और सिंहदेव को क्रमशः राजस्थान और छत्तीसगढ़ में मुख्यमंत्री पद के आकांक्षी के तौर पर देखा जा रहा है। कुछ राजनीतिक विश्लेषक इन प्रस्तावों को पारित किए जाने संबंधी गहलोत और बघेल की पहल को गांधी परिवार के प्रति उनके द्वारा अपनी निष्ठा जताए जाने के तौर पर देखते हैं, जबकि अन्य इसे पार्टी की बागडोर संभालने के लिए राहुल को मनाने की वास्तविक कोशिश मानते हैं। गहलोत ने कांग्रेस अध्यक्ष बनने की दौड़ में खुद के शामिल होने की खबरों को तवज्जो नहीं देने की कोशिश की है। उन्होंने कहा कि एक बार फिर से पार्टी की बागडोर संभालने के लिए rahul_gandhi को मनाने के वास्ते आखिरी क्षण तक प्रयास किया जाएगा। उन्होंने जोर देते हुए कहा है कि यदि पार्टी के अध्यक्ष पद के लिए वह आगामी चुनाव नहीं लड़ेंगे तो वह इसके कारण बता देंगे। राहुल की टिप्पणी को पार्टी में इस संकेत के तौर पर देखा गया है कि वह पार्टी के अध्यक्ष पद के लिए चुनाव लड़ने को इच्छुक नहीं है। उन्होंने हाल में कन्याकुमारी में संवाददाता सम्मेलन में इस संबंध में पूछे गए एक सवाल के जवाब में कहा था, मैं अध्यक्ष बनूंगा या नहीं, यह कांग्रेस के अध्यक्ष पद के लिए चुनाव होने के समय पूरा स्पष्ट हो जाएगा। उन्होंने कहा था, तब तक इंतजार करिए और जब समय आएगा आपको पता चल जाएगा। वहीं पार्टी के वरिष्ठ नेता जयराम रमेश ने भी नए अध्यक्ष के चयन में आम सहमति बनाने की हिमायत की और किसी भी तरह की स्थिति उभरने पर संगठनात्मक विषयों में नेहरू गांधी परिवार की प्रमुखता बनाए रखने की मांग की है। कांग्रेस अध्यक्ष पद के चुनाव के लिए अधिसूचना 22 सितंबर को जारी की जाएगी और नामांकन दाखिल करने की प्रक्रिया 24 से 30 सितंबर तक चलेगी। नामांकन वापस लेने की अंतिम तिथि 8 अक्टूबर है और जरूरत पड़ने पर चुनाव 17 अक्टूबर को कराया जाएगा। नतीजे 19 अक्टूबर को घोषित किए जाएंगे।